मकर संक्रांति पर इन छह वस्तुओं का दान बना सकता है आपको धनवान, पुण्य करेगा आपको बलवान। कौन सी है वो छह चीजें आगे जानेंगे इसी वीडियो में। वीडियो के अंत तक बने रहे हमारे साथ। दोस्तों, हिंदू पौराणिक मान्यता के अनुसार हर युग में अलग अलग कर्मों को महत्व दिया गया। जैसे सतयुग में तप, त्रेता में ज्ञान, द्वापर में यज्ञ और कलयुग में दान को प्रमुख बताया गया है। हम इस वक्त कलयुग में हैं और कई ऐसे तीज त्योहार आते हैं जिनमें हम दान कर्म करके पुण्य कमाने का प्रयास करते हैं। लेकिन मकर संक्रांति का पर्व दान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। दोस्तों, ग्रहों के राजा सूर्य देव जब मकर राशि में प्रवेश करते हैं तब मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। ये हिंदू धर्म का एक प्रमुख त्योहार है। इस दिन सूर्य देव की पूजा उपासना की जाती है। मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव की आराधना करने से जातक के सभी कष्ट दूर होते हैं और घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। इस दिन से सूर्य की उत्तरायण गति आरंभ होती है और इसी कारण इसको उत्तरायणी भी कहते हैं। मकर संक्रांति के दिन से ही खरमास का भी समापन हो जाता है और शादी विवाह जैसे शुभ और मांगलिक कार्यों पर लगी रोक हट जाती है। दोस्तों, अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार मकर संक्रांति का पर्व 14 जनवरी को मनाया जाता है, पर कभी-कभी ये त्योहार 15 जनवरी को भी हो जाता है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि सूर्य देव कब धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं। इस वर्ष 15 जनवरी को मकर संक्रांति मनाई जा रही है। दोस्तों, मकर संक्रांति के अवसर पर किसी पवित्र नदी में स्नान और दान करने की परंपरा है। इस दिन गंगा नदी में स्नान के बाद दान करने से साधक के लोक और परलोक दोनों सुधर जाते हैं। साथ ही पिछले जन्म के बुरे कर्मों से निजात मिलती है और जीवन सुखमय होता है। मान्यता है कि इस दिन गंगा स्नान करने से 10 अश्वमेध यज्ञ और 1000 गाय दान करने के समान पुण्य फल मिलता है। मकर संक्रांति के दिन शुभ मुहूर्त में स्नान के बाद दान करने से शनि और सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। इस दिन सबसे पहले गंगा या फिर किसी पवित्र नदी में स्नान करें। यदि आप गंगा स्नान नहीं कर पा रहे हैं तो घर पर ही नहाने के पानी में तिल और गंगाजल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद दान करें। इससे ग्रह दोष दूर होते हैं। दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन से सूर्य देव उत्तर दिशा की ओर गमन करना शुरू कर देते हैं और देवलोक के दरवाजे खुल जाते हैं, यानी देवताओं के दिन आरंभ हो जाते हैं।
सूर्य के उत्तरायण होने के बाद देवताओं की शक्ति में वृद्धि होने लगती है और दिन बड़े होने लगते हैं और रातें धीरे धीरे छोटी होने लगती हैं। कहा जाता है कि इस दिन किया गया कोई भी पुण्य कार्य कई गुना बढ़कर फल देता है और जीवन में सुख समृद्धि लेकर आता है। दोस्तों, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि मकर संक्रांति पर दान की इतनी महिमा आखिर क्यों है और क्यों लाखों लोग इस पर्व पर दान करते हैं? दोस्तों, दान की महिमा को जानने के लिए यक्ष ने धर्मराज युधिष्ठिर से प्रश्न किया कि मृत्यु के समय सब यही छूट जाता है, सगे संबंधी, मित्र कोई साथ नहीं दे पाते, तब उसका साथी कौन होता है? इस पर युधिष्ठिर ने कहा, मृत्यु प्राप्त करने वाले का मित्र दान है, वही उसका साथ देता है। यक्ष का प्रश्न, श्रेष्ठ दान क्या है? युधिष्ठिर बोले, जो श्रेष्ठ मित्र की भूमिका निभा सके। यक्ष का प्रश्न, दान किसे दिया जाए? युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, दान सुपात्र को या सही व्यक्ति को दिया जाए जो प्राप्त दान को श्रेष्ठ कार्य में लगा सके, उसी को दिया गया दान श्रेष्ठ होता है, वही पुण्य फल देने में समर्थ होता है। इसी प्रकार अथर्ववेद में कहा गया है कि सैकड़ों हाथों से कमाओ और हजारों हाथों से बांट दो। दान कई प्रकार के हो सकते हैं, अर्थ दान, विद्या दान, श्रम दान, ज्ञान दान, अंग दान, रक्त दान आदि। इनमें से हर एक की अपनी महत्ता होती है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं ऐसे छह दानों की जिनको मुख्य रूप से मकर संक्रांति के दिन ही किया जाता है। इस दिन अगर आप इन छह दान में से कोई भी एक दान करते हैं तो आपको निश्चित रूप से अक्षय पुण्य फल प्राप्त होगा और आप जीवन में हमेशा मालामाल रहोगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। धन्यवाद। एक, सात्विक दान। दोस्तों, जो दान किसी पवित्र स्थान जैसे मंदिर, आश्रम या फिर नदी किनारे उत्तम समय में ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिसने दाता पर किसी प्रकार का उपकार न किया हो, वह सात्विक दान है। अर्थात दान ऐसे व्यक्ति को ही देना चाहिए जिसे वास्तव में उस दान की वस्तु की आवश्यकता हो और उसने दान देने वाले पर किसी तरह का कभी कोई उपकार ना किया हो। दो, तिल का दान। भगवान विष्णु को तिल अति प्रिय है और मकर संक्रांति पर जगतपिता विष्णु की पूजा अनिवार्य है। ऐसे में तिल का महत्व इस त्योहार पर अपने आप ही बढ़ जाता है। एक प्राचीन कहावत के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान भगवान विष्णु का पसीना जमीन पर गिर गया और पसीने की बूंद तिल बन गई। वेद पुराणों में तिल को अमृत का बीज कहा गया है। यही वजह है कि धार्मिक अनुष्ठानों में इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही तिल को दारिद्र्य नाशक भी माना गया है।
और दोस्तों, मकर संक्रांति को शास्त्रों में तिल संक्रांति भी कहा गया है और इस दिन तिल के दान का खास महत्व माना गया है। मकर संक्रांति पर तिल के दान के साथ ही भगवान विष्णु, सूर्य और शनिदेव की तिल से पूजा की जाती है। इसके साथ ही ब्राह्मणों को तिल से बनी चीजों का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। दरअसल शनि देवता ने अपने क्रोधित पिता सूर्य देवता की पूजा करने के लिए काले तिल का ही प्रयोग किया था। इससे प्रसन्न होकर सूर्य देव ने वरदान दिया था कि जब भी वह मकर राशि में आएंगे तो तिल से उनकी पूजा करने और तिल का दान करने से वह प्रसन्न होंगे। इस दिन तिल का दान करने से शनि दोष भी दूर होता है। तीन। गुड़ का दान। ज्योतिष में गुड़ को गुरु की प्रिय वस्तु माना गया है। गुड़ का दान करने के साथ ही इस दिन कुछ मात्रा में गुड़ हम सभी को खाना भी चाहिए। ऐसा करने से शनि, गुरु और सूर्य तीनों के दोष दूर होते हैं। मकर संक्रांति पर तिल और गुड़ के लड्डू या फिर गुड़ और मुरमुरे के लड्डू दान करना बहुत शुभ होता है। चार। वस्त्र दान। मकर संक्रांति पर वस्त्रों का दान भी महादान माना गया है। इस दिन किसी गरीब और जरूरतमंद को एक जोड़ी वस्त्र का दान अवश्य करें। एक बात का ध्यान रखें कि ये वस्त्र पुराने या फिर इस्तेमाल किए हुए और फटे हुए नहीं होने चाहिए। सदैव नए वस्त्रों का दान करना ही शास्त्रों में उचित माना गया है। पाँच। देसी घी का दान। ज्योतिष में घी को भी सूर्य और गुरु से जोड़कर देखा जाता है। मकर संक्रांति के दिन घी के दान का महत्व और भी बढ़ जाता है। मकर संक्रांति पर शुद्ध घी का दान करने से आपको करियर में लाभ के साथ सभी प्रकार की भौतिक सुविधाएं प्राप्त होती हैं और साथ मोक्ष प्राप्ति का मार्ग भी प्रशस्त होता है। पाँच। गुड़ का दान। ज्योतिष में गुड़ को गुरु की प्रिय वस्तु माना गया है। इस दिन गुड़ का दान करने का महत्व और भी बढ़ जाता है। गुड़ का दान करने के साथ ही इस दिन कुछ मात्रा में गुड़ हम सभी को खाना भी चाहिए। ऐसा करने से शनि, गुरु और सूर्य तीनों के दोष दूर होते हैं। मकर संक्रांति पर तिल और गुड़ के लड्डू या फिर गुड़ और मुरमुरे के लड्डू दान कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आपके अपने YouTube channel शुभ विचार को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। हम आपसे जल्द मिलेंगे ऐसे ही नए शुभ विचार के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।